वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले छोटी सी आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप भी इस तरह के रेगुलर अपडेट पाना चाहते हैं, चैनल पर पहले बार वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए क्या करना है, वीडियो के ठीक नीचे कुछ इस तरह से रेड कलर में सब्सक्राइब का बटन मिलेगा, इसको दबा लीजिए, इसको प्रेस कर लीजिए। जब इसको दबाएंगे तो इसके साथ साथ एक बेल आइकन भी आएगा, इसको दबा के जो है ऑल का जो ऑप्शन है इसको सेलेक्ट कर लीजिए और वीडियो को लाइक भी कर दीजिए, जिससे कि आपको इस तरह की जो है रेगुलर वीडियो मिलती रहेंगी। तो चलिए चलते हैं अपडेट की तरफ। दोस्तों ईपीएस Pensioners और EPS 95 Pensioners की जो राष्ट्रीय संघर्ष समिति है वो कई सालों से सरकार से मांग कर रहे हैं कि उनकी जो है मिनिमम pension साढ़े सात हजार रुपए प्लस महंगाई भत्ता यानी कि डीए उनको मिलना चाहिए। तो दोस्तों आपको बता दें कि EPS 95 राष्ट्रीय संघर्ष समिति एनएसी के जो चीफ है माननीय कमांडर अशोक राव जी ने EPS 95 pension धारकों की मांगों को हल करने के लिए ईमेल के द्वारा देश के जो प्रधानमंत्री जी है माननीय नरेंद्र मोदी जी को एक जो है लेटर, एक पत्र संदेश भेजा है। तो यहाँ पे देख सकते हो EPS 95 national against committee की तरफ से जो है एक लेटर लिखा गया है कमांडर अशोक राव जी की तरफ से, और ये लेटर जो ये पत्र जो है तेरह पांच दो हजार बीस यानी कि तेरह मई दो हजार बीस को लिखा गया था। ये प्रति भेजी गई है माननीय श्री नरेंद्र मोदी जी को, प्रधानमंत्री भारत सरकार नई दिल्ली, माननीय डॉक्टर जितेंद्र सिंह जी मंत्री प्रधानमंत्री कार्यालय। इसका जो सब्जेक्ट विषय है एक कदम महावंचित कर्मचारी pension स्कीम 95 EPS 95 के pension धारकों की ओर बढ़ाने के लिए प्रार्थना पत्र सदरम माननीय श्रीमती हेमा मालिनी जी की अगुवाई में आपके कार्यालय में आपके माननीय प्रधानमंत्री जी के साथ हुई दिनांक 4 मार्च 2020 की बैठक व चर्चा। इसमें बताया गया, इसमें लिखा गया है, सदर महोदय, हम देश के पैंसठ लाख ईपीएस योजना अंतर्गत pension धारकों की ओर से प्रार्थना करते हैं कि देश भर के हम सभी पैंसठ लाख EPS 95 pension धारकों ने अपनी उचित मांगों को मंजूर करवाने हेतु अनुशासन में रहकर संगठित होकर अपने हक के लिए अपनी आवाज सरकार तक पहुंचाने के लिए ग्राम स्तर से लेकर दिल्ली तक हजारों आंदोलन किए, जिनमें एनएसी के मुख्यालय बुल्ढाना महाराष्ट्र का दिनांक 24/12/2008 से जारी कार्मिक अनशन भी शामिल है। हमारे संगठन नेशनल अगेंस्ट कमेटी एनएसी द्वारा आंदोलन चरम सीमा पर चलते हुए माननीय श्रम मंत्री जी के स्तर पर कई बैठकें व चर्चाओं के दरमियान पांच बार ऐसे अवसर आए कि हमें लगा कि अब शीघ्र ही हमारी मुख्य मांगे मंजूर होने वाली हैं, लेकिन दुर्भाग्य से कोई न कोई बड़ी अड़चने आती गई। दिनांक 4 मार्च 2020 को प्रधानमंत्री कार्यालय दिल्ली में माननीय श्रीमती हेमा मालिनी जी की अगुवाई में आपके साथ एनएसी के प्रतिनिधि मंडल की हुई बैठक व चर्चा में आपने हमारी मांगों के संदर्भ में हमारे पक्ष को सुनकर विषय को बहुत ही गंभीरता से लेकर माननीय श्री जितेंद्र सिंह जी राज्य मंत्री प्रधानमंत्री कार्यालय को हमारी मांगों को मंजूर करने हेतु दिशा निर्देश दिए। माननीय मंत्री महोदय श्री जितेंद्र सिंह जी ने उसी दिन हमारे सामने ही उनके अधीन सचिव महानुभाव से हमारी समस्या के समाधान हेतु विस्तार से चर्चा की और माननीय श्रम मंत्री जी को इस संदर्भ में यदि आर्थिक रूप से बजट की आवश्यकता हो तो प्रस्ताव तैयार कर वित्त मंत्रालय व प्रधानमंत्री कार्यालय को शीघ्र भेजने के लिए सूचित किया था, जिससे यह स्पष्ट हो गया था कि अब EPS 95 pension धारकों की मुख्य मांगे शीघ्र ही मंजूर की जाएगी। तभी से हम पैंसठ लाख pension धारकों की तथा उनके परिवारों की निगाहें माननीय प्रधानमंत्री जी आप पर टिकी हुई हैं। हम EPS 95 pension धारकों ने अपने 30 से 35 वर्ष सर्विस के दौरान जो राशि pension फंड में जमा की उसका आज का मूल्य 15 से 20 लाख रुपए है और EPFO द्वारा केवल 200 से 3000 रुपए तक मासिक pension दी जाती है। पैंसठ लाख pension धारकों में से 33 लाख pension धारक ऐसे हैं जिन्हें रुपए 1500 से कम pension मिलती है और इसी कारण हमारे EPS 95 pension धारक बहुत ही दयनीय एवं मरणापन्न अवस्था में जीवन जी रहे हैं। उन्हें किसी भी प्रकार की मेडिकल सुविधाएं भी उपलब्ध नहीं है। अब तो इस कोरोना महामारी के चलते हमारे सभी pension धारक आर्थिक संकटों से जूझ रहे हैं, उनकी समस्या और भी अधिक बढ़ गई है। यह सत्य है कि देश कोरोना महामारी से संघर्ष कर रहा है और यह संकट भी दूर होगा, लेकिन यह भी कटु सत्य है कि हमारे EPS 95 pension धारक सम्मानपूर्वक pension की आशा लगाए बढ़ती उम्र के कारण इस संसार से विदा हो रहे हैं। हमें पूर्ण विश्वास है कि हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी एक कदम हम EPS 95 pension धारकों की ओर बढ़ाएंगे और दिनांक 4 मार्च 2020 को दिए गए आश्वासन अनुसार हमें जरूर न्याय देंगे। वे हमारी मुख्य मांगे को मंजूर की जाएगी। और इस लेटर में जो है मुख्य मांगे बताई गई हैं। हमारी मुख्य मांगे पहली जो है रुपए साढ़े सात हजार रुपए pension और महंगाई भत्ता दिया जाए। दूसरा, माननीय सर्वोच्च न्यायालय के आदेश अनुसार संपूर्ण वेतन पर अंशदान स्वीकार कर pension लेने का पर्याय दिया जाए। तीसरी जो मांगे हैं वो ये है pension धारक पति पत्नी को उत्तम वैद्यकीय सुविधाएं उपलब्ध कराई जाए। चौथी जो मांग है वो ये है जिन सेवानिवृत्त कामगारों को इस योजना में शामिल नहीं किया गया है उन्हें शामिल कर उनसे अंशदान लेकर pension दी जाए, अन्यथा उनकी सेवा को देखकर उन्हें पांच हजार रुपए मासिक pension दिया जाए। ज्येष्ठ भारत श्रेष्ठ भारत। और ये जो है लेटर रिलीज किया गया है एनएससी के जो अध्यक्ष है माननीय कमांडर अशोक रावत जी, राष्ट्रीय अध्यक्ष राष्ट्रीय संघर्ष समिति एनएससी, और प्रतिलिपि सविनय सादर एक जो लिपि भेजी गई है, एक जो लेटर भेजा गया है माननीय वित्त मंत्री जी भारत सरकार नई दिल्ली, दूसरा माननीय श्रम मंत्री जी भारत सरकार नई दिल्ली, तीसरा जो है माननीय राज्य मंत्री प्रधानमंत्री कार्यालय भारत सरकार नई दिल्ली, और चौथा जो है माननीय श्रीमती हेमा मालिनी जी सांसद मथुरा को ये जो है लेटर भेजा गया है, ये प्रतिलिपि भेजी गई है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देख सकते हो EPS 95 Pensioners की जो एनएससी की कमेटी है उसके जो अध्यक्ष है माननीय कमांडर अशोक राव जी, उनके द्वारा जो है प्रधानमंत्री जी को जो एक ईमेल भेजा गया है, पत्र जो है प्रतिलिपि भेजी गई है। अब देखने वाली बात यह होगी कि प्रधानमंत्री जो है इस पर कब तक निर्णय लेते हैं, प्रधानमंत्री कार्यालय से क्या अपडेट आता है। बाकी जो भी कोई अपडेट आएगा सही सरकार की तरफ से आए, प्रधानमंत्री कार्यालय की तरफ से आए या फिर एनएससी की तरफ से आए, जो भी कोई अपडेट आएगा EPFO की तरफ से, हम कोशिश करेंगे सारे अपडेट आपके साथ वीडियो के माध्यम से शेयर करें। तो एनएससी की तरफ से ये कदम आपको कैसा लगा, आपकी राय अपना फीडबैक जरूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना। मिलते हैं नए अपडेट के साथ।